सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं Krishnagopal Pandey आपका स्वागत करता हूं। आज का विषय है may 2024 में व्यापार व्यवसाय शुरू करने के मुहूर्त। शुभ तिथि और शुभ समय में नया व्यापार या व्यवसाय शुरू करने, दुकान चलाने, नया प्रतिष्ठान शुरू करने या और भी कोई व्यावसायिक गतिविधि शुरू करने से व्यवसाय में उत्तरोत्तर वृद्धि होती रहती है। व्यापार, दुकान या प्रतिष्ठान में अच्छा लाभ होता है, इसलिए शुभ मुहूर्त में व्यवसाय शुरू करना चाहिए। व्यापार या व्यवसाय के मुहूर्त के लिए शुभ तिथि, शुभ वार, शुभ नक्षत्र, शुभ लग्न आदि का विचार किया जाता है। इन सब के साथ साथ व्यापार या प्रतिष्ठान संचालक का चंद्रबल भी देखा जाता है। हम मुहूर्त शास्त्र के मानदंडों को पूरा करते हुए इन सभी बताई हुई बातों को ध्यान में रखकर ही व्यापार का मुहूर्त निश्चित करते हैं। यानी हम व्यापार शुरू करने के लिए केवल उन मुहूर्तों का उल्लेख करते हैं जो मुहूर्त मुहूर्त शास्त्र के मानदंडों को पूरा करते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कुछ कालखंड ऐसा आता है जब विवाह आदि शुभ कार्य के लिए कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं होता है। ऐसी ही बात नया व्यापार व्यवसाय शुरू करने के मुहूर्त के लिए भी लागू होती है। यानी कुछ कालखंड ऐसा आता है जब नया व्यापार व्यवसाय शुरू करने के लिए कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं होता है। माह may 2024 का समय भी ऐसा ही समय है जिसमें व्यापार व्यवसाय शुरू करने के लिए कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है। इसे और अधिक स्पष्ट करने के लिए बता दें कि वर्ष दो हज़ार चौबीस में अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस से पाँच जुलाई दो हज़ार चौबीस तक शुक्र अस्त रहेगा। इसी बीच सात may 2024 से गुरु अस्त हो जाएगा, जो इकतीस may 2024 तक अस्त रहेगा। इस तरह may 2024 में पूरे माह में अशुभ काल ही रहेगा। इसलिए may 2024 में व्यापार व्यवसाय का कोई भी शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। यदि आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं।